उत्तराखंड के चमोली ज़िले में ऋषि गंगा घाटी में रविवार को अचानक आई विकराल बाढ़ से प्रभावित क्षेत्रों में बचाव और राहत अभियान चलाने के लिए वायुसेना के विमान तथा हेलीकॉप्टर जोली ग्रांट हवाई अड्डा पहुँच गए हैं। बता दें कि आज यानी सोमवार को राहत बचाव के साथ लापता व्यक्तियों की तलाशी में एसडीआरएफ के 70 जवान, एनडीआरएफ के एक सौ उनतीस जवान, आईटीबीपी के 425 जवान, एसएसबी की एक टीम, सेना के 124 जवान, आर्मी की दो मेडिकल टीम और स्वास्थ्य विभाग की दो टीमें लगी हैं। वहीं इंजीनियरिंग टास्क फोर्स सहित सेना के जवानों के अथक प्रयासों के बाद सुरंग का मुख्य द्वार साफ़ कर लिया गया है। जनरेटर और सर्च लाइट लगाकर रात भर काम जारी रहा। फ़ील्ड अस्पताल घटनास्थल पर चिकित्सा सहायता प्रदान कर रहा है। उधर तपोवन के हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की सुरंग में फंसे 30 से 35 श्रमिकों को बाहर निकालने का प्रयास जारी है। बताया जा रहा है कि वायुसेना के सी 130 जे सुपर हरक्यूलिस के दो भारी परिवहन विमान और दो अन्य विमान रविवार देर शाम यहां पहुँच गए। उन्होंने बताया कि इसके अलावा एम आई सेवनटीन के तीन व एक ए एल एच हेलीकॉप्टर भी आपदा प्रभावित क्षेत्रों में राहत पहुँचाने के लिए आए हैं। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल की दो टीमें भी यहाँ बचाव तथा राहत कार्य के लिए भेजी गई हैं। बताते चले कि चमोली की आपदा में अब तक 18 लोगों के शव बरामद हो गए हैं, जबकि 202 लोग लापता हैं। टनल में अभी 25 से 35 लोग फंसे हुए हैं। इन्हें निकालने के लिए सेना, आईटीबीपी, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीमें लगी हुई हैं। वहीं इस हादसे में छह लोग घायल हो गए हैं। बीते रोज एनटीपीसी से 12 लोगों को बचाया गया है। गौरतलब है कि रविवार को ग्लेशियर टूटने के कारण ऋषि गंगा पावर प्रोजेक्ट और तपोवन विष्णु घाट जल विद्युत परियोजना ध्वस्त हो गई थी। तपोवन विष्णु घाट प्रोजेक्ट की दूसरी सुरंग में 30 से 35 व्यक्ति फंसे हैं। टनल में मलबा भरे होने के कारण उनके रेस्क्यू में दिक्कत आ रही है। ऋषि गंगा नदी और धौली गंगा नदी के उफान में इन दोनों प्रोजेक्ट्स में काम करने वाले कई श्रमिक व स्थानीय लोग लापता हैं, जिनकी तलाश में एसडीआरएफ की 11 टीम जुटी है। दो टीम रैनी, चार टीम तपोवन, दो टीम जोशीमठ व तीन टीम श्रीनगर में तलाशी अभियान चला रही हैं। एयरफोर्स के चार हेलीकॉप्टरों की भी मदद ली जा रही है। वहीं उत्तराखंड के डीजीपी अशोक कुमार का कहना है कि जो कार्यकर्ता लापता हैं वे शायद पूर्वी यूपी और बिहार के हैं। मुझे इस संबंध में संपर्क किया गया है कि इनमें से 30 लोग लखीमपुर खीरी के हैं। एनडीआरएफ के डीजी एसएन प्रधान ने बताया कि 2.5 किलोमीटर लंबी सुरंग में बचाव अभियान चल रहा है। सोमवार सुबह से ही एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, आईटीबीपी के जवान और स्थानीय पुलिस रेस्क्यू अभियान में जुटी हुई है।
इधर केंद्रीय मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा कि ये एक बहुत ही मुश्किल स्थिति है, लेकिन आईटीबीपी ने सफलतापूर्वक एक सुरंग से लोगों को बचाया और अब वे दूसरी सुरंग पर काम कर रहे हैं, जो लगभग तीन किलोमीटर लंबी है। एनडीआरएफ और सेना भी इस काम में लगी है। दोपहर तक हम कुछ सकारात्मक परिणामों की उम्मीद कर सकते हैं। वहीं उत्तराखंड के सीएम त्रिवेंद्र रावत जोशीमठ पहुँचे हैं। आपदा के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन की समीक्षा की। इधर पीएम नरेंद्र मोदी ने उत्तराखंड आपदा की समीक्षा के लिए गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा और उत्तराखंड के सभी सांसदों के साथ बैठक की है। इसी बीच रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए उत्तराखंड राज्य के आपदा राहत कोष से 20 करोड़ रुपए जारी करने की सूचना भी है। वहीं राज्य के लोगों की मदद के लिए झारखंड सरकार ने हेल्पलाइन नंबर जारी किया है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.